हेलो एवरीवन, मैं दीपा आपका स्वागत करती हूँ अपने channel Baag Bagicha passion and creation में, जहाँ हम बात करते हैं पेड़ और पौधों की। जैसा कि आपको टाइटल से ही पता चल गया होगा कि आज हम बात करने वाले हैं mexican petunia की रिपोर्टिंग के बारे में। मैंने ये प्लांट फोर्टी रुपीज़ का ख़रीदा था और ये बहुत ही खूबसूरत है। मेरे पास mexican petunia का पर्पल शेड पहले से ही है और ये पिंक शेड मुझे बहुत अच्छा लगा तो मैंने ये परचेज़ किया और अगर मुझे कभी वाइट शेड मिलेगा तो मैं वो भी परचेज़ करूँगी। वीडियो को आगे बढ़ाते हुए सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊँ तो आप उसे मिस ना करें। mexican petunia एक बहुत ही हार्डी प्लांट होता है। इसकी देखभाल कैसे करनी है और इसकी सारी जानकारियों के लिए आप मेरी एक वीडियो देख सकते हैं जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। आज हम बात करेंगे कि कैसे इसको रिपोर्ट करना है, नर्सरी से लाएं और ऐसे रिपोर्ट करें कि ये प्लांट ख़राब भी ना हो, इसको कोई एनवायरमेंटल शॉक भी ना लगे और जैसा ये प्लांट है वैसा ही खूबसूरत लगा रहे। बहुत ही सस्ते में और अपनी लोकल नर्सरी पे आप इसके तीन चार कलर देख सकते हैं। ये हार्डी प्लांट है, परमानेंट प्लांट है, बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है, सीड से भी ग्रो हो सकता है, कटिंग से भी ग्रो हो सकता है। और ये देखिए मेरे पास कितना खूबसूरत पर्पल शेड भी है, बहुत सारे फ्लावर्स इसमें आते हैं। और बात करूं मैं जिस प्लांट में इसको लगाने वाली हूं वो मैंने खुद ही बनाया है, वो एक ऑयल कैन से मैंने तैयार किया है। आप भी चाहें तो अच्छे से इंटरेस्टिंग से फेस बनाकर नए प्लांटर तैयार कर सकते हैं और इसमें नीचे ड्रेनेज होल भी कर सकते हैं। ये प्लास्टिक का रीयूज़ तो होता ही है, साथ ही ये बेस्ट फ्रॉम वेस्ट भी होता है। तो सबसे पहले मैंने जो प्लांट ख़रीदा है ये एक प्लास्टिक की पॉलीथीन में ऐसे लगा हुआ मिला है। मिट्टी इसकी ठीक है, अगर मिट्टी अच्छी नहीं हो तो हटा दें उसको और आराम से जड़ें लूज़ करके उसको आराम से आप प्लांट को लगा दें। बहुत अगर मिट्टी अच्छी है तो बहुत ज़्यादा उसकी जड़ें आपको बेयर करने की ज़रूरत नहीं है, आप वैसे के वैसे भी इसको लगा सकते हैं। और इस प्लांटर में बाद में हम पूरे अच्छे से मिट्टी भर लेंगे। मिट्टी आपको पता ही है, बहुत बढ़िया सा सॉइल मिक्स तैयार करें, अच्छा सा compost डालें, कोकोपीट डालें। रिवर सैंड तो आपको पता ही है, अगर आप चाहते हैं कि अच्छा ड्रेनेज बना रहे और मॉइस्चर बना रहे तो रिवर सैंड ज़रूर यूज़ करें। compost भी बहुत अच्छा सा डिकम्पोज होना चाहिए, साथ में ही एक मुट्ठी नीम खली भी डाल लें और साथ ही कुछ हिस्सा इसमें एक चम्मच फंगिसाइड का भी रखें, आपके प्लांट को फंगस से बचा के रखता है। बस आप ध्यान रखें जो रिपोर्टिंग का रूल है वो कभी भी आप दोपहर में इसकी रिपोर्टिंग बिल्कुल ना करें, शाम के समय या सुबह के समय ही करें और रिपोर्टिंग करने के एकदम बाद भी इसको धूप में ना रखें। तो आप आराम से इसको सारी मिट्टी को अच्छे से फिंगर से दबा दें, धीरे धीरे दबाकर इसकी सारी एयर पॉकेट्स ख़त्म कर दें और प्लांटर को इतना भरें मिट्टी से कि आप उसमें पानी अच्छे से दे पाएँ, लेकिन ओवर वाटरिंग बिल्कुल ना हो।
धीरे धीरे फिंगर से दबाते हुए जितनी ज़रूरत है उसमें आप उतनी मिट्टी भर लें। और जब आप इसमें एक बार अच्छे से कंपोस्टिंग कर देंगे तो महीने भर बाद तक इसमें कंपोस्टिंग की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। आप महीने के बाद ही इसमें कंपोस्टिंग करें। प्लांट को लगाने के बाद उसको चार पाँच दिन तक सेमी शेड एरिया में ही रखें। तेज डायरेक्ट धूप में एकदम से प्लांट रिपोर्ट करके रखने पर आपका प्लांट ख़राब हो सकता है, उसको एनवायरमेंटल शॉक लग सकता है। तो नर्सरी से लाए हुए प्लांट को अपने सेव रखने के लिए, अब वैसे के वैसा ही खूबसूरत बनाए रखने के लिए अपने पौधे को दिन में रिपोर्ट, दोपहर में रिपोर्ट बिल्कुल ना करें और रिपोर्टिंग के बाद उसको सेमी शेड एरिया में ही रखें। रिपोर्टिंग के चार या पाँच दिनों के बाद आप ये डिसाइड कर लें कि आपको प्लांट अपना प्लेस कहाँ करना है, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि जित जो शेड लविंग प्लांट है उनको शेड में रखें और धूप को पसंद करने वाले पौधों को धूप में रखें। रिपोर्टिंग के बाद इनको वाटरिंग बहुत अच्छे से कर दें और दूसरी बार वाटरिंग तभी करें जब इनको रिक्वायरमेंट हो, इसकी मिट्टी सूखी हो। वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें, इसे एक थम्स अप दें, लाइक शेयर सब्सक्राइब। और आप मुझे social media पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। मुझसे पर्सनली कनेक्ट होने के लिए Instagram पर भी मुझे ज़रूर फॉलो करें, जिसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ।